क्लासेस में आपका स्वागत है। वेट वेट, आखिर आज का टॉपिक क्या है? आज हम लोग पढ़ेंगे कि management आर्ट है या नहीं है। तो इसको जानने से पहले ये जानें कि आर्ट आखिर है क्या। आर्ट क्या है? Art is the skill and personal application. भाई पढ़ते सब है, पेंटिंग भी सब सीखते हैं, क्रिकेट भी सब सीखते हैं, खेल कूद के ज्ञानी भी सब होते हैं, लेकिन कुछ लोग अपने एक्सपीरियंस, निरंतरता जो बोलते हो प्रैक्टिस का, इन सब गुणों के कारण वो हम लोगों से अलग हो जाते हैं, परे हो जाते हैं और उनकी कुशलता चरम होती है। तो art is word skillful and personal application. Art में कुशलता की ज़रूरत पड़ती है और हम लोग जो नॉलेज गेन करते हैं उसको एक प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म देने का काम करता है। किस लिए? तो टू अचीव डिजायर्ड रिजल्ट, हमारे गोल को अचीव करने के लिए। तो ये तो हुआ आर्ट के बारे में। अच्छा भाई, फिर ये बताओ कि management आर्ट है या नहीं है? बिल्कुल management आर्ट है या नहीं है, ये आज हम बिल्कुल समझेंगे। लेकिन management आर्ट है या नहीं है, उससे पहले हमको इन दोनों के फीचर्स को कंपेयर करना पड़ेगा। तो आर्ट का फीचर्स है क्या? पहला तो हो गया existing existence of theoretical knowledge. Means art सीखने के लिए जो सबसे पहले हमारे अंदर ज़रूरत होती है वो होते हैं उसके नॉलेज को गेन करना। अब नॉलेज गेन करने के लिए हम काफ़ी बुक्स फॉलो करते हैं, काफ़ी नॉलेज इधर उधर से गेन करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ थियोरेटिकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। साथ ही पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन, सिर्फ थ्योरी जानने से नहीं होता है। जो लोग पेंटिंग सीखते हैं या जो लोग गाना सीखते हैं, जो म्यूजिशियंस होते हैं, उनको पहले थियोरेटिकल नॉलेज दिया जाता है, लेकिन उनका कला तब तक हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल नहीं है जब तक कि इसे एक प्रैक्टिकल फॉर्म ना दे दिया जाए। तो इसका प्रैक्टिकल और पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन करना ज़रूरी है। जो जितना इसका एप्लीकेशन खुद से करेगा वो उतना ही उसमें निपुण होता जाएगा। तीसरा जो फीचर्स है वो है तीसरा जो फीचर्स है वो है based on practice and creativity. Means art जो है वो निरंतर प्रैक्टिस और उसके क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है। जो लोग जितना ही इसमें प्रैक्टिस बढ़ाते जाएंगे और इसमें क्रिएटिवनेस को लाएंगे वो उस कला के एरिया में उतने ही कुशल कहलाएंगे। तो अब हम लोग को कंपेयर करना है कि ये तीनों फीचर्स क्या हमारे management में है या नहीं है। मीन्स management इन तीन आर्ट्स के फीचर्स को फुलफिल करता है या नहीं करता है। तो पहला है एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। बिल्कुल ही management में ये फीचर फुलफिल करता है। क्यों? क्योंकि management का ज्ञान पाने के लिए हमको काफ़ी पढ़ाइयों के पश्चात उस नॉलेज को प्राप्त करना पड़ता है, जिसके लिए हम काफ़ी बुक्स वगैरह को फॉलो करते हैं। ऐसे में हमको थ्योरी का नॉलेज ज़रूर मिलता है। दूसरे फीचर्स पे जब हम बात कर रहे हैं वो है पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। क्या ये management में है या नहीं है? हम लोग जानते हैं कि कोई दो म्यूजिशियंस या कोई दो सिंगर्स एक तरह के नहीं हो सकते या कोई दो खिलाड़ी एक तरह का गेम नहीं खेल सकता है, क्योंकि हर एक का अपना स्किल्स होता है और हर एक का उनका अपने इस स्किल्स का एप्लीकेशन होता है। ठीक उसी तरह एक अच्छे मैनेजर के अंदर क्रिएटिविटी होना ज़रूरी है। एक अच्छे मैनेजर को अपने निजी ज्ञान को दर्शाना ज़रूरी है। तो कहने का मतलब जब तक वो अपने निजी ज्ञान को ठीक तरीके से एक अप्लीका अप्लाइड प्लेटफॉर्म नहीं प्रदान करेगा तो ऐसे में वो एक कुशल मैनेजर नहीं बन पाएगा। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं management में ये पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन का गुण पाया जाता है। तीसरा है based on practice and creativity. कला अर्थात आर्ट को हम अच्छी तरह जानते हैं कि ये प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी पे बेस्ड होता है। जो जितना ही प्रैक्टिस करेंगे, जितने अपने अंदर क्रिएटिवनेस लाते हैं, वो इस एरिया में उतने ही कुशल बनते हैं। ठीक उसी तरह एक मैनेजर दिन पर दिन एक्सपीरियंस के साथ, ऑब्जर्वेशंस के साथ अपने नियमों को, अपनों अपने जो पढ़ाई किए गए ज्ञान है उनका जो सुचारू रूप से अपने निरंतर जीवन में उपयोग में लाते रहता है, ऐसे में उसके अंदर एक एक्सपीरियंस का ज्वार फैलता है और ये एक्सपीरियंस उसको दिन पर दिन और अच्छा बनाते जाता है। तो कहीं ना कहीं ये तीसरा फीचर्स भी management के अंदर पाया जाता है। तो ऐसे में ये तीनों ही फीचर्स यहाँ पे मिलता है। भाई सच बोलूँ तो अब मैं समझ गया management का मतलब क्या है। हाँ बिल्कुल आप समझ गए हो क्या कि management एक आर्ट है। एक आर्ट ही नहीं, एक full fledged full fledged art है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ जो फीचर्स है आर्ट्स का वो हमारा management में पाया जाता है। कहने का मतलब थियोरेटिकल नॉलेज इसमें है, मैनेजर्स क्या करते हैं, इस थियोरेटिकल नॉलेज को अप्लाई करते हैं पर्सनली। और ये जो ये जो मैनेजर्स हैं ये हमेशा क्या करते हैं, निरंतर प्रैक्टिस में रखते हैं और अपनी क्रिएटिविटी को लाते रहते हैं। तो कहने का मतलब management में ये भी पाया जाता है। तो कंक्लूजन यही है कि management is a full fledged art. Thank you.